नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Patel Farmer YouTube channel पर। दोस्तों, pila mojek rog जिसे फसलों का पीलिया रोग भी कहते हैं, बहुत सारे हमारे किसान भाई इस रोग से बहुत परेशान रहते हैं क्योंकि उन्हें सही जानकारी नहीं रहता कि यह pila mojek rog क्या होता है, यह फसलों पर कैसे फैलता है और इसका niyantran किस तरह किया जाता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी pila mojek rog के बारे में बात करने वाले हैं कि यह pila mojek rog क्या होता है, यह कैसे फसलों को प्रभावित करता है और इसे किस तरह से niyantran किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप भी इस रोग से परेशान हैं या फिर कभी भी आपको इस pila mojek rog का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए इस रोग की जानकारी रहना बहुत ही आवश्यक है। और आज के इस वीडियो में मैं इसी pila mojek rog की पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिसे कोई भी किसान भाई इस pila mojek rog का niyantran बहुत ही आसानी से कर सकता है। तो इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और Patel Farmer चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों, pila mojek rog एक तरह का वायरस जनित रोग होता है जो कि मूंग, उड़द, बीन, सेम, भिंडी जैसे अनेक फसलों को प्रभावित करता है और इससे प्रभावित फसल की ग्रोथ रुक जाती है। पौधे में फलियां कम बनता है और फलियों में बीज भी अच्छे से नहीं बन पाता और फसलों की पैदावार पचास फीसदी तक कम हो जाता है। एक बार यह वायरस पूरे फसल में फैल जाए तो इसे ठीक करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है क्योंकि कोई भी स्प्रे इसमें काम नहीं करता। दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि यह वायरस फसलों में कैसे फैलता है। तो दोस्तों, pila mosaic virus के मुख्य कारण है बदलते मौसम और खेतों में नमी की अधिकता। इसी वजह से यह वायरस फसलों पर पनपते हैं और इसे पूरे फसल में फैलाने का काम सफ़ेद मक्खी करता है। जी हाँ दोस्तों, सफ़ेद मक्खी एक रस चूसक कीट होता है जो पौधे से रस चूसता है और इसी सफ़ेद मक्खी की वजह से अगर खेत में एक भी पौधा रोगग्रसित है तो यह सफ़ेद मक्खी उसका रस चूसकर अन्य स्वस्थ पौधे पर रस चूसने के लिए बैठती है, तो यह रोग उसमें भी फैल जाता है और इसी तरह देखते ही देखते यह वायरस पूरे फसल में फैल जाता है और एक बार यह पूरे फसल में फैल जाए तो इसे कोई भी स्प्रे से ठीक नहीं किया जा सकता। दोस्तों, लेकिन कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिसे ध्यान में रखकर इस वायरस से फसलों को बचाया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनसे इस रोग पर niyantran किया जा सकता है। तो सबसे पहले इमिडाक्लोप्रिड कीटनाशक से बीज को उपचारित करके बुआई करना चाहिए और दूसरा ध्यान दें कि खेत में अधिक नमी ना हो, कम से कम सिंचाई करें और खेत को साफ सुथरा खरपतवार रहित रखें। तीसरा ध्यान में रखें कि अगर खेत में एक भी पौधा रोगग्रसित दिखाई दे रहा है तो तुरंत उसे उखाड़कर दूर कहीं पर नष्ट कर दें। चौथी जो महत्वपूर्ण बातें हैं जिसे ध्यान में रखना है कि मौसम खराब होने पर या फिर फसलों पर सफ़ेद मक्खी का प्रकोप होने पर तुरंत उसका निवारण करना चाहिए। दोस्तों, सफ़ेद मक्खी द्वारा संक्रमण को पूरे खेत की फसलों से बचाने के लिए फसल के बुआई के तीस दिन बाद एसिटामिप्रिड अथवा इमिडाक्लोप्रिड कीटनाशक दवा में सल्फेक्स मिलाकर छिड़काव करना चाहिए।
अगर pila mojek rog के लक्षण फसलों पर दिखाई दे रहा है तो मेटा सी स्टॉक्स और डायमेथोड दवा का बराबर मात्रा में पानी में मिलाकर खेत पर छिड़काव करना चाहिए और छिड़काव को आवश्यकता अनुसार पंद्रह दिनों में दोहराना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी pila mojek rog यानी पीलिया रोग की पूरी जानकारी। तो आशा करता हूँ मैं इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए dhanyawad.